नमस्कार जी, कैसे हो आप सभी? I hope आप लोग बहुत ज़्यादा अच्छे होंगे, हेल्दी होंगे, फिट होंगे। तो सुबह का रूटीन सारा हो चुका है और उसके बाद मैं आ गई हूँ आप लोगों के सामने, तो मैंने सोचा चलो आज वीडियो बनाते हैं। और ये वाला पर्दा इधर मैंने डाला था तो ये पूरा टूट के गिर गया है, अब इसको लगाना पड़ेगा। तो ज्ञानू ना गेंद खेलता रहता है तो उसके गेंद में फंस फंस के पता नहीं कैसे टूटा था, खैर उसी से टूटा था क्योंकि उसने बताया है। तो हाँ, आते हैं अपने मेन टॉपिक पे। तो आप लोगों को एक चीज़ बताना चाहूँगी कि जैसे वे आप लोगों के बहुत सारे क्वेश्चन आए हैं कि क्या चावल खाने से वेट बढ़ता है। तो देखो, ऐसा ज़रूरी नहीं है, सबके केस में ऐसा नहीं होता है कि चावल खाने से वेट बढ़ता है। और अगर आप प्रॉपर मात्रा में चावल लेंगे तो वेट नहीं बढ़ेगा, क्योंकि चावल खाना भी ज़रूरी होता है हमारी स्किन के लिए, हमारे हेयर के लिए। तो इसलिए मतलब चावल खाने से कह सकते हैं वेट बढ़ता भी है और नहीं भी बढ़ता, दोनों केस होते हैं मतलब। और कुछ लोग तो ऐसे होते हैं, इतने लकी होते हैं कि वो कुछ ना खाएं तब भी उनका वेट नहीं बढ़ेगा, और कुछ लोग ऐसे होते हैं कि वो कुछ भी खा ले तो उनका वेट बढ़ ही जाता है। तो ये होता है। और मेरे ख्याल से मतलब ऐसे होता तो है कि हाँ चावल खाने से वेट बढ़ता है, तो लेकिन मेरे हिसाब से क्या है कि चावल खाने से वेट नहीं बढ़ता है, बस आपको एक प्रॉपर मात्रा में चावल लेना होगा। साथ ही साथ आपको बहुत ज़्यादा ये नहीं करना मुझे सारा दिन चावल ही खाना है, सारा दिन चावल ही नहीं खाना और एक बार में एक ही मील लेना है। मतलब चाहे आप चावल खाओ चाहे रोटी खाओ, दाल सब्जी बहुत ज़्यादा, मतलब बहुत ज़्यादा इन द सेंस ज़्यादा चावल मतलब थोड़ा सा इतना सा ले लो तो फिर सब्जी ढेर सारी, सैलेड और दाल, ये सारी चीज़ें अगर आप बैलेंस मात्रा में खाते हो तो चावल खाने से वेट नहीं बढ़ता है। लेकिन अगर आप बैलेंस मात्रा में नहीं खाते हो तो फिर चावल ही नहीं, रोटी खाने से भी वेट बढ़ेगा। अगर आप बहुत सारी चीज़ें ऐसी होती हैं जो आप करते हो तो उनके बाद फिर वेट बढ़ेगा। जैसे हो गया हमारा कि क्या बोलते हैं, ओवर ईटिंग। ओवर ईटिंग आप करते हो तो आप चावल खा रहे हो, रोटी खा रहे हो, कुछ भी खा रहे हो, फ्रूट्स खा रहे हो, कुछ भी खा रहे हो, फिर वो चीज़ें वेट बढ़ाएंगी। हालांकि फ्रूट्स आप ज़्यादा खा लेते हो तो उससे वेट गेन होने के चांसेस बहुत कम होते हैं, लेकिन अगर आपने खाना खाया है और खाना खाने के जस्ट बाद हमने फ्रूट्स लिया है तो फिर पक्का है कि गेन होगा वेट आपका। तो चलो खैर, अच्छा चलते हैं किचन में, दिखाती हूँ आज मैं क्या बनाने वाली हूँ और मैं आपको सिखाती हूँ कि कैसे घर की बनी चीज़ों के साथ, कैसे नॉर्मल रूटीन के साथ आपका वेट कम हो सकता है। और सॉरी, ये ये मिश्रा जी के फ़ोन में पता नहीं किसका इतना फ़ोन आ रहा है और वो पूजा कर रहे हैं तो वो उठाएंगे नहीं तो मुझे ही पिक करना पड़ेगा। चलो खैर।
तो किचन में आने के बाद सबसे पहला काम जो मैंने किया, वो चने की दाल भिगो के रख दी थी। और फिर उसके बाद वो भीग गई थी अच्छे तरीके से तो फिर सरसों का तेल डाला और फिर उसमें जीरा का तड़का दिया, मिर्ची डाली थोड़ी सी और थोड़ा सा डाला हल्दी पाउडर। फिर उसके बाद अच्छे तरीके से इसको मिक्स कर दिया दाल डाल के। तो इससे क्या होगा कि जो हमारा छौंक है ना, बड़े अच्छे तरीके से लग जाएगा दाल में। और दाल का पराठा आज बनाने का डिसाइड किया था तो आज क्या मैंने कल शाम ही में सोच लिया था कि मुझे दाल का पराठा बनाना है, क्योंकि काफ़ी लंबा टाइम हो गया था जब हमारे घर दाल के पराठे नहीं बने थे। तो मम्मी से मैंने बोला था शाम ही में कि मम्मी कल दाल का पराठा बनाते हैं तो उन्होंने बोला ठीक है बना लो, जैसा तुम्हारी मर्जी, बनाना तुम्ही को है, <laughs> खाना हम सबको है, तो बनाना जो भी बनाना हो बना लेना। तो इसलिए मैंने सुबह सुबह दाल के पराठे बना लिए। तो दाल के पराठे का क्या होता है कि ज्ञानू भी बड़े आराम से खा लेता है, ज्ञानू के पापा भी चाय के साथ और सलाद भी काट दो ना तो उसके साथ भी बड़े आराम से खा लेते हैं, तो कोई दिक्कत नहीं होती है। और दाल के पराठे भाई स्वाद के साथ साथ ना सेहत के लिए भी बहुत अच्छे होते हैं, क्योंकि जाहिर सी बात है उसमें चना होता है, तो इसलिए वो बहुत ज़्यादा बेनिफिट होता है उनका हमारी हेल्थ के लिए। और वेट लॉस के लिए भी चने का महत्व आपको पता ही है। मतलब कुल मिला के ये कहना, कहने का सेंस है कि दाल के पराठे खाने से वेट तो नहीं गेन होता है, लेकिन हाँ एक मतलब तेल आप पे डिपेंड करता है और इतना तेल कौन लगाता है सब यार कि <laughs> सब्ज़ी के बराबर ही लगता है पराठे में। मतलब मैं तो बहुत कम तेल वाला बनाती हूँ। तो फिर खाने पीने के बाद फिर उसके बाद आ गई, मैंने सोचा कि चलो मैं एक ब्लाउज़ सिल रही थी, तो ब्लाउज़ सिल गया था, तो बाकी के जो कपड़े बचे थे उनमें मैंने कहा चलो इनमें भी इसी टाइम पे कर देते हैं, वो क्या बोलते हैं सिलाई, उसकी सिलाई भी कंप्लीट हो जाएगी। तो इससे क्या होगा कि सारे कपड़े बढ़िया अच्छे से हो जाएंगे। और आजकल मुझे ब्लाउज़ सिलने का बड़ा शौक़ चढ़ा हुआ है, तो इस टाइम पे मैंने कई ब्लाउज़ सिल डाले हैं। और अब की वाला जो मैंने ब्लाउज़ सिला था ना उसकी फ़िटिंग बड़ी अच्छी आई है और सबसे अच्छा उसका गला बना है। तो जब कोई ब्लाउज़ अच्छा बन जाता है ना, दिल को इतना सुकून मिलता है, इतना अच्छा लगता है कि क्या ही बताएं। तो जैसे ब्लाउज का होता है हमारे यहाँ आराम से डेढ़ सौ दो सौ सिलाई पड़ती है और बहुत से लोग सौ रुपये भी ले लेते हैं, मतलब जैसे जिसके यहाँ हो। तो हमारे यहाँ सौ रुपये से लेके डेढ़ सौ के बीच में पड़ता है। तो इसलिए मैंने सोचा है कि चलो घर जब सिलना आता है तो सिल ही लेते हैं, थोड़े से पैसे बचा ही दूंगी मिश्रा जी के, थोड़े से पैसे उनके बच जाएंगे, इसलिए ये कर लेती हूँ। और फिर शाम हो गई थी, तो शाम को जब कपड़े लेने आई ना तो फिर मैंने थोड़ा सा टहला वहला, इससे मुझे सेटिस्फैक्शन मिलता है कि हाँ आज मैंने ये चीज़ अपने लिए किया। और सुबह मैंने टहला भी था जो कि मैंने आप लोगों के साथ शेयर नहीं किया था।
आड़ू हूँ ना कि ये देखिए, जो संतरे के छिलके होते हैं उनको इधर और ये आंवला इधर। और कुछ गुलाब की पंखुड़ियाँ भी मैंने सुखा के रखी हैं तो इन सारी चीज़ों को पीस पास के किसी दिन रख लूँगी। फिर इसको टाइम टाइम से कभी फेस पैक के लिए, कभी हेयर पैक के लिए, कभी कुछ, कभी
तो भाई नीचे आई, देखा तरबूज कट रहा था तो तरबूज हमारे यहाँ मेरे बेटे का और मेरा फेवरेट है। पहले घर में मिश्रा जी लोग कभी नहीं खाते थे, लेकिन जब से मेरी शादी हुई तब से आने लगा। वरना जब मैं कहती थी ना कि ले आओ तो वो गुस्सा करते थे, कहते थे तबीयत ख़राब हो जाएगी, ये नहीं खाना है। लेकिन हमारे मायके में बहुत खाया जाता है तो इसलिए हम लोग खाने लग गए। और फिर शाम के खाने में आज बनाया था दाल tikki, जिसको दाल ढोकली कुछ ऐसे ही कहते हैं, मतलब आप लोग पता नहीं क्या कहते होंगे, खैर हमारे यहाँ दाल tikki कहते हैं, बहुत से लोग दाल का दुल्हा भी कहते हैं इसको। तो कई सारे नाम हैं बट चीज़ वही है। तो मुझे ये पतली पतली सी पसंद है, पतली दाल वाली, तो इसलिए मैंने बनाया अपने लिए, मम्मी के लिए और मिश्रा जी के लिए, ज्ञानू के लिए। थोड़ा थोड़ा सभी लोग खा लेंगे क्योंकि थोड़ी देर पहले हम लोगों ने तरबूज खाया था तो ज़्यादा भूख किसी को थी नहीं, तो इसलिए बहुत थोड़ा सा बना दिया था, आधा भगोना के करीब, और बस उसमें तड़का दिया। तो ज्ञानू वाला जो होता है वो बिना तड़के वाला होता है और हम लोगों वाला जो होता है उसमें तड़का पड़ता है। तो मुझे खट्टा खट्टा सा और थोड़ा सा पतली दाल वाला पसंद है। आपको कैसा पसंद है बताना मुझे, क्योंकि मेरे घर में ज़्यादातर सबको थोड़ा सा गाढ़ा पसंद है, लेकिन मैं ना, मैं अपने ही मन का बनाती हूँ, जो अच्छा लगता है तो वैसा ही बनाती हूँ। कभी कभी इन लोगों के मन का भी बना देती हूँ, बट मोस्टली ऐसा होता है कि मैं दाल tikki जब भी बनाती हूँ तो अपने मन का बनाती हूँ। तो बाहर आई तो देखा ये बेचारे भूखे ही रह गए थे क्योंकि आज रोटी बची नहीं थी, तो मैंने एक एक लड्डू दिया। हालांकि मिश्रा जी मना कर रहे थे कि लड्डू मत दो, मतलब मीठा नहीं दिया जाता है कुत्तों को।
तो जी अभी काफ़ी देर से टहलने के बाद अब बिस्तर पे जाने का टाइम आ गया फाइनली। तो क्या होता है कि जैसे किसी ने पूछा था, किसी ने कमेंट करा था कि मुझे खाना बनाने का टाइम नहीं मिलता है तो मैं क्या करूं, मैं बाहर की चीज़ें खाती हूँ, जैसे वो रैप हो गया और पता नहीं क्या क्या उन्होंने बताया था। तो देखो, अगर आप अपने लिए समय नहीं निकालते हो ना, अपने लिए खाना बनाने के लिए, दो पराठे एक पराठे बनाने के लिए, तो भाई मतलब अब क्या कहें फिर इसमें। <laughs> लेकिन ये है कि जैसे आप बाहर की चीज़ें खाते हो ना तो उसमें कैलोरी, और घर की चीज़ों में आप देसी घी का एक पराठा बना लो, उसमें कैलोरी कम निकलेगी। कभी काउंट करना आप खुद ही। तो ये जो फैंसी फैंसी चीज़ें होती हैं ना, मेरे ख्याल से वो चीज़ें बस देखने में फैंसी होती हैं, फैंसी चीज़ों के मतलब फैंसी चीज़ों की तरफ़ ना जाइए, अपनी देसी चीज़ें खाइए, इनसे बहुत वेट लॉस होता है। और अगर आपका प्रॉपर डाइट मतलब घर की चीज़ें हैं, जो हमारा दाल चावल सब्ज़ी रोटी सैलेड ये सारी चीज़ें हैं ना तो आपका वेट बहुत मुश्किल है कि गेन हो जाए। बस कुछ चीज़ों का ध्यान रखते हुए, जैसे ओवर ईटिंग नहीं करनी है, बहुत ज़्यादा लेटना नहीं है मतलब काम वाम करते रहना है तो फिर वेट गेन होने में मतलब टाइम लगता है, आप जितना हो उतना ही रहोगे। हम लोगों के लिए सबसे ज़्यादा जो दिक्कत वाली चीज़ होती है वो ये हो जाती है कि हम लोग क्या करते हैं ओवर ईटिंग हो जाती है हमारी। खैर चलो मम्मी लाइट बंद करने लगी। तो ओवर ईटिंग ना करिए तो इससे बहुत ही मतलब मुझे लगता है कि काफ़ी हद तक वेट गेन नहीं होगा हाउस वाइफ का। और आपको वीडियो अच्छा लग जाए तो लाइक शेयर कर देना। चैनल पे फ़र्स्ट टाइम हो तो प्लीज़ सब्सक्राइब करना। Bye bye.